dal makhani का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। तो आज हम बनाने वाले हैं दाल मखनी, जो आप रेस्टोरेंट, ढाबों इन पर खाते हैं, उससे कहीं ज़्यादा बढ़िया दाल मखनी हम घर पर बनाकर तैयार करेंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। दाल मखनी बनाने के लिए हमने यहाँ एक कप साबुत छिलके वाली उड़द की दाल ली है और वन फोर्थ कप राजमा लिए हैं। इन्हें हमने तीन से चार बार अच्छे से रगड़कर वॉश किया, उसके बाद दस घंटे के लिए भिगा दिया है और ये अच्छे से फूल गए हैं। इनका पानी हटाकर हमने एक चलनी में निकाल लिया है। साथ ही हमने एक चम्मच चना दाल को भी चार पाँच घंटे पानी में भिगा दिया था, इसे भी हम चलनी में निकाल लेते हैं। अब हम इन दाल और राजमा को कुकर में डाल देंगे और हमने चार कप पानी डाल दिया है। इसमें हम एक तेजपत्ता, एक टुकड़ा दालचीनी का और एक बड़ी इलायची को इस तरह से खोलकर डाल देंगे। एक छोटा चम्मच मैंने नमक डाल दिया है और एक छोटा चम्मच से थोड़ा सा कम कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच देसी घी डाल दिया है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे और मीडियम फ्लेम पर सात से आठ सीटी लेंगे। उसके बाद गैस का फ्लेम बंद करके जब कुकर पूरी तरह ठंडा हो जाएगा तब खोलकर चेक करेंगे। कुकर में सीटी ले ली थी हमने और ये पूरी तरह से ठंडा हो चुका है। अब हम इसे खोल लेते हैं और चेक कर लेते हैं कि दाल और राजमा अच्छे से गला है कि नहीं। तो ये देखिए, राजमा बहुत अच्छे से गल गया है और दाल भी गल चुकी है। अब हम इसमें जो खड़े मसाले डाले थे उसे हटा देते हैं क्योंकि उनका फ्लेवर दाल में आ चुका है। अब हम फिर से गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इसे एकदम लो कर दीजिए। दाल को अब हम करीब 20 से 25 मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। इससे दाल और पानी जो अलग-अलग दिख रहे हैं वो अच्छे से मिक्स हो जाएंगे, लेकिन आपको बीच-बीच में इसे चलाते रहना है वरना ये तले में लग जाएगी। तब तक हम फटाफट से मसाला भी तैयार कर लेते हैं ताकि हमारा टाइम सेव हो जाएगा। इसके लिए मैंने कढ़ाई में तीन टेबलस्पून देसी घी लिया है। घी के गर्म हो जाने पर हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और इसे अच्छे से चटकने देंगे। अब हमने यहाँ एक प्याज को बारीक काट कर लिया है और प्याज को हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम फ्लेम पर भुनेंगे। ये देखिए, प्याज में हल्का सा गोल्डन कलर आ गया है। अब हमने यहाँ अदरक और लहसुन को क्रश करके रखा हुआ है। लगभग एक टेबलस्पून अदरक लहसुन है। हमने सात आठ कली लहसुन की और एक इंच अदरक के टुकड़े को क्रश करके लिया है। इन्हें भी हम दो मिनट के लिए प्याज के साथ भून लेंगे। ये देखिए, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से भून गई है। अब हम इसमें सूखे मसाले डालेंगे। एक चम्मच हमने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है, ये कम तीखा होता है, इसके लिए अच्छे से डाल दिया है।
एक चम्मच हमने धनिया पाउडर लिया है। अच्छे से मसालों को एक मिनट के लिए लो फ्लेम पर भूनेंगे। मसालों को हमने भून लिया है। अब हमने यहाँ चार मीडियम साइज के टमाटर को मिक्सर के जार में चलाकर पीस लिया था, उसे डाल देंगे। एकदम अच्छे लाल टमाटर का इस्तेमाल किया है। टमाटर के साथ ही इसमें नमक डाल दीजिए ताकि टमाटर फटाफट से पक जाएं। अभी हमें मीडियम फ्लेम करके टमाटर को अच्छे से भूनना है। और इधर हमें दाल को पकाते हुए भी 20-25 मिनट के लगभग हो गए हैं और आप देख सकते हैं कि दाल और पानी बहुत अच्छे से मिक्स हो गए हैं। मैं दाल को बीच-बीच में चला रही थी और इधर हमारे टमाटर भी पक गए हैं, इनका पानी पूरी तरह से सूख गया है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। दाल के लिए मसाला बिल्कुल तैयार है और अब हम इसमें ये दाल और राजमा डाल देते हैं। दाल को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिए और गैस का फ्लेम मीडियम रखिए। ये देखिए दाल में बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है और ये कश्मीरी लाल मिर्च के कारण आया है। अब हम दाल में लगभग डेढ़ से दो कप एकदम गर्म पानी डालेंगे। मैंने कुकर में पानी डालकर गर्म कर लिया था, जिस कुकर में दाल उबाली थी। अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिएगा। और अब हम दाल को मिक्स करने के बाद लगभग 15 मिनट के लिए पकाएंगे एकदम लो फ्लेम पर, और इसे इस तरह से मैश करते हुए चलाना है। गैस का फ्लेम पूरे टाइम लो रखिए। दाल को हमने 15 मिनट के लिए पका लिया है और ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी में दाल आ गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच भर के बटर। dal makhani है तो बटर का अच्छे से इस्तेमाल करना है। बटर को अच्छे से दाल में मिक्स कर लीजिएगा। बटर मिक्स हो गया है। अब हमने यहाँ एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी ली है, जिसे मैंने ड्राई रोस्ट कर लिया था। साथ ही बारीक कटा हुआ हरा धनिया और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और केवल एक मिनट के लिए और पकाएंगे। एक मिनट हमने पका लिया है, हमारी दाल बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इस वक्त हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद मैंने यहाँ लिया है दो टेबलस्पून फ्रेश क्रीम। मैंने बाज़ार वाली क्रीम का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो घर में जो दूध पर मलाई आती है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हो। क्रीम को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। दाल हमारी बिल्कुल तैयार है। इसे गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। जीरा राइस, नान, पराठा किसी के भी साथ सर्व कीजिए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, ये सुपर टेस्टी मखनी दाल तैयार है। यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।